आज की दुनिया में जहां हर सक्स अपने लिए प्यार तलासने में जुटा है वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं जो सारी जिन्दी की अकेले गुजार देते हैं अक्सर देखने को मिलता है कि कुछ महलाएं हमेशा मर्दों से दूर रहने की कोशिस करती हैं उन्हें किसी भी तरह का लड़का कभी पसंद आता ही नहीं इसलिए वो कुमारे ही अपना जीवन बिता देती हैं तो आज हम आपको कुछ ऐसे ही कानु बताने जा रहे हैं यहहोता है कि पुर्स धोका देते हैं लोयल नहीं होते चीटिंग करते हैं वो इसे रिष्टों को बनाना पसंद नहीं करती जिन्से बाद में रोणा पड़े वो बिंद आज जिनवी जीना चाहती वो दोस्त बनाती हैं लेकिन साधी किसी से नहीं करती है और वेसे अगर देखा जाए तो बहुत सारी लड़कियों में ये भे बना होता है ये डर बना होता है कि कहीं ऐसा ना हो जाए कि मैं किसी लड़के से साधी कर लूँ या पियार कर लूँ उसके बाद में वो लड़का उसे दोका दे दे और दोका देना किसी के दिल पर बहुत ज़्यादा असर करता है जिसकी वज़ा से कोई भी इंसान अंदर से टूट कर चुछना चूर हो सकता है इनकी लाइफ में ऐसा होना ट्रेजडी की दहे होता है कहने का आर्थ है कि ये जिन्दगी भर एक सही मर्द का इंतिशार करती रहती है इन्हें वास्तव में खुद समझ नहीं आता कि उन्हें किस टाइफ का लाइफ पार्टनर चाहिए वैसे जो ऐसी लड़की होती है उनमें अक्सर देखा जाता है वो ऐसे लड़की के तलास मेरती है जो बहुत ज्यादा सिंपल और बहुत ज्यादा लोयर हो इसके अलावा माना जाता है कि महलां मरक्तव में उनकस्ला नफरत करते हैं औहीं करता है है और अब हो सकता है कि वैसे अगर देखा जाए तो हर तरीका का लड़का होता है हर तरीकी के लोग होते हैं सभी कुछ अच्छे लोग होते हैं तो कुछ बुरे लोग होते हैं लेकिन ऐसा नहीं है कि सारे के सारे लड़के बहुत ज्यादा खराब हो सकते हैं बाकी लड़कियों के तरह लड़के दोस्ती इतनी होते हैं कि उन्हें जरूरत ही किनि सप्ट इस प्यार आपना करियर वैसे फ़िए घास आइप अगर करियर नहीं है तो समझो आपकी चिंजगी नरख है इसलिए प्यार अपनी जगे होता है करियर अपनी जगे होता है इसलिए करियर पार ज्यादा फोकस किया जाए तो लेटर होगा कि एक्यों और एन हल्डेस की पॉम्ट कि एक्यों और एन हल्डेस की पॉम्ट